आयुक्त निशक्तजन संदीप रजक जी आज हमारे स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। संदीप जी, बहुत स्वागत है। पहले तो आपका बहुत बहुत बधाई आपको कि दोबारा फिर आपको एक बार मौका मिला है।
जी, यह सब आप सब लोग की शुभकामनाएँ और माता पिता का आशीर्वाद और जिनके लिए मुझे रखा गया था दिव्यांगजनों के लिए, उनके लिए मैं समझता हूँ कि शायद मेरे प्रयास कुछ सही दिशा में बढ़ रहे होंगे। इस कारण से मुझे इसकी पुनः जो है प्राप्ति हुई है और मैंने संकल्प किया है कि अब और तीव्रता के साथ में दिव्यांगजनों के लिए आगे बढ़ना है, उनको उनके मुकाम तक उनको पहुंचाना है।
संदीप जी, ये इस बार जो आप है, क्या नई योजनाएं इस बार है दिव्यांगजनों के लिए आप लेकर आ रहे हैं?
देखिए, लगातार हम लोग दिव्यांगजनों के शिक्षण प्रशिक्षण को लेकर के काफ़ी काम कर रहे हैं और मध्य प्रदेश में इसमें काफ़ी चीज़ें हम लोग आगे बढ़ कर के कर भी रहे हैं। परंतु सवाल इस बात का है कि शिक्षण प्रशिक्षण होने के बाद में उनको आत्मनिर्भर कैसे बनाया जाए और आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश के साथ साथ हम आत्मनिर्भर दिव्यांगजन करके एक जो कैंपेन है, इसको बहुत तेज़ी से चलाने का हम प्लान कर रहे हैं और उसमें हम आगे भी बढ़ रहे हैं। और इसके तहत जो दिव्यांगजनों के लिए ऐसे रोज़गार का सृजन करना, ऐसे स्वरोजगार का सृजन करना जिससे वो आसानी से कुछ अर्न कर सकें और अपनी समाज की मुख्यधारा में जुड़ सकें, वो स्वयं अपने लिए और अपने परिवार के लिए कुछ कर सकें, इसके लिए प्रयास जारी हैं। इसके लिए माननीय मुख्यमंत्री जी के पास भी हम अपना संदेश दे रहे हैं और माननीय मंत्री जी के पास भी संदेश दे रहे हैं कि जो हमारे शासन के जितने भी कार्यालय हैं, चाहे वो तहसील का कार्यालय हो, चाहे जिला कलेक्टर का कार्यालय हो या जिला न्यायालय हो, तो सारे कार्यालयों में एक काउंटर, एक कॉर्नर जो है वो हमारे दिव्यांगजनों को प्राप्त हो, जिसमें वो कोई फ़ोटोकॉपी की मशीन लगाएंगे, कुछ छोटी मोटी उसमें दुकान करेंगे, तो एक रोज़गार का एक सृजन वहाँ पे होगा। इसी प्रकार से जितनी भी लिफ्ट हमारे शासकीय कार्यालयों में रहती है, तो वहाँ पर एक लिफ्ट मैन की आवश्यकता होती है। तो लिफ्ट मैन के रूप पर भी हमारा एक जो दिव्यांग है वो जिसकी क्षमता है वो उसको करने के लिए उसको लगाया जा सकता है। इसके साथ साथ दिव्यांगजनों को स्वरोजगार में जोड़ने के लिए जो जिला उद्योग केंद्र के माध्यम से जो ऋण दिया जाता है, उसमें भी दिव्यांगजनों को अधिक से अधिक संख्या में उनको ऋण उपलब्ध कराया जाए, जिससे वे अपना कुछ ना कुछ रोज़गार, स्वरोजगार अपना वो कर सकें और आगे बढ़ सकें। और इसके साथ साथ जो बैकलॉग के जो पद हैं हमारे दिव्यांगजनों के लिए, इसको लेकर भी माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश हैं कि जो बैकलॉग के जो पद हैं जो आरक्षित हैं कि छः प्रतिशत का आरक्षण है दिव्यांगजनों के लिए, तो उनमें भी भर्ती जो है शीघ्र होगी। और यह जो 2022 का जो वर्ष है, ये पूरा वर्ष मैंने स्वयं अपने संकल्प में लिया है कि कैसे न कैसे करके मध्य प्रदेश के सभी दिव्यांगजनों को जो 18-20 वर्ष से ऊपर हो गए हैं वो अपने आत्मनिर्भरता की ओर आगे बढ़ें और स्वयं कुछ अपना।
दो मुद्दे पे हम आपसे चर्चा करेंगे संदीप जी। सबसे पहला मुद्दा हम एक बात करना चाहते हैं कि आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो दिव्यांग नहीं हैं, उसके बाद भी सरकारी योजनाओं का लाभ लेते हैं, यहाँ तक कि कई लोग सरकारी नौकरी पर भी लगे हैं और दिव्यांग नहीं है, तो किस तरह की कार्रवाई या क्या फोकस होगा आपके डिपार्टमेंट का उनकी तरफ?
देखिए, rights of person with disability act की जो सेक्शन 91, 92, 93, 94, 95 है, इसमें अगर इस प्रकार का कोई अपराध जो एक ये अपराध की श्रेणी में आता है कि दिव्यांगजनों के लिए जो आशायित जो योजनाएं हैं, स्कीम हैं, उनके जो फ़ायदे हैं दिव्यांग होने के कारण उनको दिए जाने वाले हैं, और कोई अगर व्यक्ति इस प्रकार का कार्य करता है कि वो फर्जी प्रमाण पत्र बनवा करके किसी तरह जो है इस प्रकार का लाभ ले रहा है, तो उसमें सख्त कार्रवाई होगी। वो जो नौकरी कर रहा है या जो भी वो लाभ ले रहा है वो तो उसकी जाएगी जाएगी, परंतु उसमें दो लाख तक का जुर्माना और एक, एक साल तक की उसमें जेल का प्रावधान किया गया है। और इसके अलावा भी अगर मान लो कोई दिव्यांग को दिव्यांग कह के, लंगड़ा लूला कह के अपमानित करता है, तो उसमें भी सज़ा का प्रावधान है। तो जो आपने कहा ये बहुत ही संवेदनशील विषय है। मैं इसके लिए आपको मैं धन्यवाद देता हूँ कि इस विषय को आपने उठाया है और यह मेरा संकल्प है कि कोई भी फर्जी प्रमाण पत्र बना करके दिव्यांगता का लाभ लेगा तो उसको हम सज़ा दिलवाएंगे और उसको छोड़ेंगे नहीं। ये तो बिल्कुल माननीय मुख्यमंत्री जी की भी सख्त निर्देश हैं कि क्योंकि हमारी योजनाएं जो हैं वो सीमित हैं और दिव्यांगजनों के लिए बहुत सोच समझ के जो है वो उसको किया गया है, तो इसका लाभ अगर कोई लेते पाया जाएगा। और इसके साथ साथ जो चिकित्सक गण अगर मान लो इस प्रकार का काम कर रहे हैं कि वो किसी का भी फर्जी प्रमाण पत्र बना रहे हैं, तो मैं उनको आपके माध्यम से सख्त चेतावनी देना चाहता हूं कि उनके खिलाफ भी सख्त कार्रवाई होगी और उन उनको भी इसके लिए तैयार रहना चाहिए कि अगर फर्जी प्रमाण पत्र बनाने में वो किसी प्रकार का सहयोग करेंगे या बनाएंगे और अगर वो फर्जी पाया गया तो उनके खिलाफ भी सख्त कार्रवाई होगी।
संदीप जी, एक मेरा सवाल और, लगातार हमने भी इस मुद्दे को उठाया एलएम को, कई साइकिल ट्राई साइकिल्स जो है jabalpur में हम लोग शूट के दौरान जाते हैं, कई लोग ऐसे मिलते हैं कि जिनकी साइकिल ख़राब होती है, वो ऊपर के अधिकारियों से चर्चा करते हैं तो उनको वहाँ तक उनकी बात नहीं पहुँच पाती, या उनकी अभी एक इशू चल रहा था कि कई साइकिलों की बैटरियाँ ख़राब हो रही थी। पल पल इंडिया ने इस मुद्दे मुद्दे को उठाया भी था, तो आगे किस तरह की अब इनके इनको क्या आश्वस्त आप करना चाहते हैं हमारे चैनल के माध्यम से?
देखिए, जो भी योजनाएं शासन की चलाई जा रही हैं, जो ये उपकरण बांटे जाते हैं, ये क्वालिटी के उपकरण हों, इस पर लगातार हम लोग ध्यान देते हैं। और जिनको देना है, ये एलिमको जो है, आर्टिफिशियल लिम्स मैन्युफैक्चरिंग कॉरपोरेशन जो है, वो भारत सरकार का उपक्रम है और सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय के अंतर्गत आता है। और लगातार यह इशू जो है वो पूरे madhya प्रदेश के कई ज़िलों में इस प्रकार का आता है कि दिव्यांगों को जो उपकरण दिए जा रहे हैं उसमें उपकरण खराबी आ रही है। तो इसमें हमने स्वयं जो है भारत सरकार के सेक्रेटरी को भी पत्र लिखा था। उसके बाद उन्होंने यहाँ पे क्वालिटी एश्योरेंस ऑफिसर भी लगाए हैं और क्वालिटी में अब सुधार भी हो रहा है। और जो एलिमको के जो सीएमडी हैं वो भी अब जो है बदल चुके हैं, अब नए सीएमडी ज्वाइन कर चुके हैं। और इस संबंध में जो है कि दिव्यांगजनों को उपकरण ऐसे मिले जिससे वो लंबे समय तक उसका जो है उसका उपयोग कर सकें। विशेषकर जो ये बैटरी वाली जो बात है मोटराइज साइकिल की, तो बैटरी की जो समस्याएं हैं वो बहुत ज़्यादा आ रही थी, तो उसमें सुधार के लिए कार्य जारी है और मैं समझता हूँ कि आगे भविष्य में दिव्यांगजनों को इसके जो है दो चार नहीं होना पड़ेगा और अगर इसकी प्रकार की कार्रवाई अगर जा, जारी रहती है, कोई गड़बड़ होती है तो उसमें भी कार्रवाई करेंगे हम लोग।
पल पल इंडिया से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you very much.
तो यदि आपने फर्जी सर्टिफिकेट बनाया हो, आप नौकरी करें तो सावधान हो जाइए, क्योंकि हो सकता है बहुत जल्दी आपको जेल की हवा खाने पड़े। ये कहना है निःशक्त जन आयुक्त संदीप रजक जी का। कदीर खान के साथ अमित सोनी, पल पल इंडिया, jabalpur.